नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, AIIMS BSc nursing and paramedical से रिलेटेड जो आपके कॉमन इशू है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो रखा है तो अब आगे क्या करें, तो दोस्तों सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी BSc nursing and paramedical candidates को बोलना चाहूँगा कि आप अपना एक बार स्टेटस ज़रूर चेक करें, आपका जो फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है उसका, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट के जिन्होंने पहले फॉर्म भर रखा है, जिन्होंने सेकंड टाइम में भरा था, थर्ड टाइम में भरा था, सभी को ये वाला जो मैसेज है वो शो कर रहा है, your registration is rejected due to your, uh, you are allowed to fill the examination city, thus you are therefore advised to log in with credential and complete the registration process by आपकी सात बारह दो हज़ार इक्कीस को पाँच बजे तक। तो आपको सात बारह पाँच दो हज़ार इक्कीस पाँच बजे तक ही आप अपना एग्जामिनेशन सिटी फिल कर सकते हैं। तो एक बार सभी कैंडिडेट लॉगिन करके ज़रूर चेक करें। अगर आपके ये वाला एरर आ रहा है तो आपको फिर से अपना जो सिटी चॉइस है वो फिल करनी होगी, और सिटी चॉइस फिल करने के बाद में आपको कुछ नहीं करना है, आपको वेट करना है। अब जिन्होंने सिटी चॉइस फिल कर दी है वो बार-बार में उसी चीज़ को रिपीट कर रहे हैं, तो आपको बार-बार में फिल नहीं करना। अगर आपने एक बार फिल कर दी तो आप वेट कीजिए, सात बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपको टाइम दिया गया, आपका जो स्टेटस है वो आपका शो हो जाएगा। अगर आपने सब चीज़ें फिल कर रखी है, आपने सात स्टेप है जो आपकी येलो शो कर रही है, यहाँ पे रेड कुछ भी शो नहीं कर रहा, तो आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, आपका स्टेटस है वो एक्सेप्ट हो जाएगा। ये ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट के साथ में हो रहा है, लेकिन कुछ स्टूडेंट इतना पैनिक कर रहे हैं कि उनका वो तुरंत ही उसका स्टेटस चेक करना चाहते हैं। तो एम्स के द्वारा ऐसा कभी भी नहीं किया जाता। वो आपका मिनिमम 24 टू 48 आवर्स है, वो लास्ट जो आपकी डेट दी गई है उससे 24 टू 48 आवर्स का टाइम है वो लेते ही हैं आपका जो स्टेटस है वो शो करने में। तो आप जैसे काफ़ी स्टूडेंट ने तो दो दिन पहले कर रखा है, लेकिन फिर भी उनका शो नहीं हो रहा। तो आप लास्ट डेट भी देखिए कि आपकी सात बारह दो हज़ार इक्कीस दे रखी है पाँच बजे तक की, उसके बाद में आपका हंड्रेड परसेंट जो स्टेटस है वो शो हो जाएगा। लेकिन वैसे आपको पैनिक करने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि अगर आपने सारी चीज़ें ऑलरेडी फिल कर रखी है और बिल्कुल करेक्ट फिल कर रखी है तो आपका जो स्टेटस है वो एक्सेप्ट ही आएगा। बस आपकी जो सारी डिटेल्स है वो करेक्ट होनी चाहिए, और पहले से करेक्ट थी, पहले से जिनका एक्सेप्ट था अब उनको रिजेक्ट शो हो रहा है, तो उनका जो रीज़न है वो एग्जामिनेशन सिटी का। अगर आपने एग्जामिनेशन सिटी सही फील कर दी, चारों प्रेफरेंस अच्छे से फील कर दी और सबमिट कर दिया है, तो आपको वेट ही करना है। और एक अपनी सिक्योरिटी के लिए एम्स को मेल ज़रूर डाल दीजिए अपने स्क्रीनशॉट लेके कि आपने सारी डिटेल्स वो सही करेक्ट फील कर दिया, लेकिन फिर भी आपका रिजेक्शन का शो हो रहा है।
तो एक आपके पास में प्रूफ रहेगा कि आपने सारी डिटेल्स फिल करने के बाद में इन, अगर बाई चांस वैसे होगा नहीं कि आपका जो डिटेल्स फिल करने के बाद में भी रिजेक्ट हो, अगर बाई चांस अगर आपका फिर भी रिजेक्ट रहता है तो आपके पास में एक प्रूफ रहेगा कि आपने सारी डिटेल्स ऑलरेडी फिल कर रखी थी, पहले आपका एक्सेप्ट आ रहा था लेकिन फिर बाद में भी डिटेल्स सारी फिल करने के बाद में भी रिजेक्ट शो हो रहा है, तो वो आपकी फिर फॉल्ट नहीं रहेगा, वो एम्स की तरफ से फॉल्ट रहेगा, फिर एम्स उस पर कुछ ना कुछ एक्शन ले सकता है। तो ये आपकी सिक्योरिटी की वजह से मैं ये आपको बता रहा हूँ। तो आप मेल ज़रूर कीजिए और कोशिश कीजिए कि एक बार आप उनसे जो कंफर्मेशन है वो जो टोल फ्री नंबर दे रखे हैं उनसे भी आप एक बार अपना कंफर्मेशन ले सके। तो वैसे मैंने कॉल किया है, उनकी तरफ से यही रिस्पॉन्स आया है कि सात बारह दो हज़ार इक्कीस के बाद में आपका जो स्टेटस है वो आपको शो हो जाएगा, तो आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। अब आप ये ना देखें कि आपका सात स्टेप कंप्लीट है, आप इस जो रिजेक्शन का एरर आ रहा है इस पर आपने ध्यान ही नहीं दिया, साथ तो येलो शो कर रही है लेकिन ये आपने चेक ही नहीं किया, ये भी आपके आ रहा था, तो फिर आपके इशू क्रिएट हो सकता है। ये एरर अगर नहीं आ रहा, एक्सेप्ट आ रहा है यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी स्टडी फोकस कीजिए। इसकी वजह से ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट पैनिक है, स्टडी पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों आपको केवल अपनी एग्जामिनेशन सिटी फिल करनी है और अपनी स्टडी पे ही फोकस करना। आपका फॉर्म है एक्सेप्ट हो जाएगा, एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा और आपका एंट्रेंस एग्जाम भी लगेगा, चाहे बीएससी नर्सिंग का हो या पैरामेडिकल का कैंडिडेट हो। अपनी स्टडी पे फोकस रखना है। बीस दिन का आपके पास में ऑलमोस्ट टाइम बचा है, बीस दिन में अगर आप पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में स्टडी करेंगे तो ही आप अपना सिलेक्शन ले पाएंगे। अब स्टूडेंट्स के मन में ये रहेगा कि हमारा तो रिजेक्ट आ रहा है तो हम स्टडी किस तरीके से करें। तो दोस्तों रिजेक्शन का स्टेटस है वो आपका सात बारह दो हज़ार इक्कीस के बाद में शो हो जाएगा और आपने अगर ऑलरेडी डिटेल्स सही फिल कर रखी है तो आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, आपका एक्सेप्ट शो हो जाएगा। आप इस चक्कर में अपनी स्टडी भी नहीं कर पा रहे हैं तो मेरा तो यही कहना है कि आप स्टडी पे फोकस करें, अपनी डिटेल्स फिल कर दिया आपने, एग्जामिनेशन सिटी अच्छे से फिल कर दी, तो आप बार बार में उसी चीज़ को रिपीट ना करें। रिपीट करनी है तो अपनी स्टडी पे करें, रिवीजन को रिपीट करें, जिससे कि आपके लिए जो एग्जाम है आपका अट्ठाईस दिसंबर को, तो उसमें आप अच्छा स्कोर गेन कर सकें और बी एस नर्सिंग और पैरामेडिकल में अपनी सीट है वो सुनिश्चित कर सकें। तो दोस्तों आपको जो मॉक टेस्ट पेपर है ये ज़रूर अवेल करना है। बीस दिन का समय बचा है, सही स्ट्रेटजी के साथ में और आप सही शेड्यूल बना के अगर फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर लेंगे, अदरवाइज आप लाइफ टाइम के लिए रिग्रेट फील करते रहेंगे। तो आपको अपना पेपर पैटर्न समझना, पेपर लेवल किस तरीके से आएगा, क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाएंगे, ये आपको इस मॉक टेस्ट में समझ में आ जाएगा, चाहे बीएससी नर्सिंग के हो या आप पैरामेडिकल स्टूडेंट हो या आपके कंप्लीट सिलेबस बेस्ड आपके मॉक टेस्ट पेपर हैं, आप इनके इर्द गिर्द ही आपके क्वेश्चन आएंगे और हो सकता है कि आपके काफ़ी सारे question as it is in mock test paper में से ही भी पूछे जाएँ। तो ये आप ज़रूर अवेल करें। अवेल करने की बिल्कुल सिंपल सी प्रोसेस है, बाय now पे क्लिक करना है और साथ ही दोस्तों मॉक टेस्ट के साथ साथ में आपको ऑब्जेक्टिव e-BOOK, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, मॉक टेस्ट का भी डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने इन दोनों को अच्छे से फॉलो कर लिया लास्ट टाइम में तो आप हंड्रेड परसेंट अपना सिलेक्शन वो सुनिश्चित कर लेंगे। अगर आपने इनको कंप्लीट कर लिया दोस्तों मॉक टेस्ट और आप objective e book, objective e book है वो आपकी इलेवंथ और twelfth and set based physics chemistry और बायोलॉजी की है।
जो आपका कंप्लीट सिलेबस कवर करती है। हर एक चैप्टर में कितने ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू बनते हैं वो सारी उसमें कंपाइल की गई है। साथ ही हर एक क्वेश्चन का डिटेल आंसर सॉल्यूशन भी है। तो ये आपके लिए दोस्तों एक रामबाण की तरह साबित होगी, तो इसको ज़रूर अवेल करें और साथ ही मॉक टेस्ट पेपर को भी। तो इन दोनों को अवेल करने की दोस्तों प्रोसेस बिल्कुल सेम सी है। मॉक टेस्ट और ऑब्जेक्टिव को, मॉक टेस्ट को अवेल करने के लिए बाय now पे क्लिक करना है। बाय now पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपना नाम फिल करना है और अपनी एक्टिव ईमेल आईडी, ईमेल आईडी आपकी एक्टिव होनी चाहिए जिसके पासवर्ड आपके पास में हो, और ईमेल आईडी आप एक बार ज़रूर चेक कीजिए, सही होनी चाहिए। और आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। आप फ़ोन पे, पेटीएम, डेबिट कार्ड जो भी मोड हो आपसे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, उस फाइल को डाउनलोड करना है। और अगर वहाँ से तुरंत बाद आप फाइल डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आपने जो ईमेल आईडी दी है तुरंत आपके पास में एक ईमेल भी आएगा, उस मेल में भी डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा। तो आप दो जगह आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फाइल डाउनलोड करने के बाद में उस फाइल में आपको कंप्लीट जो टेन मॉक टेस्ट पेपर दे रखे हैं उनके लिंक अवेलेबल हैं, उनको आपको कॉपी करना है, क्लिकेबल नहीं मिलेंगे, उनको कॉपी करना है और अपने ब्राउजर में पेस्ट कर देना है, आपका मॉक टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरीके से जो ऑब्जेक्टिव बुक है उसको भी आप अवेल कर सकते हैं। अगर आपने इन दोनों को अच्छे से फॉलो कर लिया दोस्तों तो आपका एक भी क्वेश्चन इनसे बाहर नहीं आने वाला, चाहे आप AIIMS BSC NURSING के कैंडिडेट हो या पैरामेडिकल के, दोनों का जो आपने अच्छे से आपको कवर करना है। और ये कंप्लीट सिलेबस बेस आपकी इलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेस्ड के इंग्लिश लैंग्वेज में ही मिलेंगे ये। और वैसे मैंने आपको already P Y Q objective e book English और हिंदी में मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रखा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी स्टडी मटेरियल के लिंक भी आपको दे रखे हैं, तो आपको अच्छे से उनको फॉलो करना है। पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में स्टडी करेंगे तो ही सिलेक्शन ले पाएंगे, अदरवाइज लाखों की संख्या में आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए गए हैं। नीट में जिन स्टूडेंट ने अच्छा स्कोर नहीं किया उनको भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है कि वो AIIMS BSC NURSING PARAMEDICAL में अपना एडमिशन ले सकें। तो I hope दोस्तों आपके लिए वीडियो यूज, यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। और सेम चीज़ें जो मैं वीडियो में बता रखा हूँ दोस्तों, प्लीज़ आप इंस्टाग्राम पे वही चीज़ें रिपीट ना करें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।